आजकल के ज़माने में बिज़नेस काफ़ी टफ हो गए। हर जगह देखेंगे तो जगह जगह पे ऐसे कॉम्पिटिटर बैठे हैं जिसका मुकाबला नॉर्मल या मिडिल क्लास बिजनेसमैन आसानी से नहीं कर पाता। लेकिन ऐसे ही बिजनेसमैन मार्केट में टिके रहे, उसी के लिए हम हर पल कोशिश करते रहे। उसी में से ये मेरी एक कोशिश है जहाँ पे मैं आपको बताऊँगा कि आप जो बिज़नेस प्रेमाइसी लेते हैं, वो आपको रेंट पे लेनी है या खुद की परचेज करनी है। मैं अक्सर आपको बताता आया हूँ कि जो आप होम लोन ले रहे हो तो बेहतर है, यानी कि घर आप आपका खुद का लेकर ले लीजिए। और जब भी ये प्रॉपर्टी आप परचेज करते हो, तब जो भी आपके पास फंड पड़ा है, उस फंड में से जितना भी आप बचा सकते हो, वो बचाइए लोन लेकर। और लोन की ईएमआई भर दीजिए और बचा हुआ फंड आप एक सेफ़ जगह इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। लेकिन ये जो कंसल्टेशन है मेरा, ये यहाँ पे बिज़नेस में आके थोड़ा सा चेंज हो जाता है। यहाँ पे लोग ज़्यादातर क्या करते हैं, स्टार्टिंग में अपना बिज़नेस होता है, हैवी इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते, उसके चलते वो जो प्रेमाइसिस होती है वो रेंट पे लेते हैं। और कई ऐसे बिजनेसमैन होते हैं जिनके पास इतना फंड नहीं होता, उसके चलते भी वो लोग अपनी जो प्रेमाइसी है वो रेंट पे ले लेते हैं। लेकिन यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूँ, ले इसके चलते कई बिजनेसमैन डूब जाते हैं, क्योंकि कुछ समय जाता है, जैसे कि ग्यारह महीने या पांच साल जा चले जाते हैं उस बिज़नेस प्रेमाइसी से आपका बिज़नेस रन करते करते, उसके बाद बिज़नेस प्रेमाइसी ऑनर आपकी प्रेमाइसी कोई भी रीजन से खाली करवाते हैं कि हमको सेल करनी है या हमको हमारा बिज़नेस यहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट करना है। और कुछ गवर्नमेंट के भी ऐसे रूल्स और रेगुलेशन है, उसके डर के मामले भी चलते हुए भी लोग आपसे आपकी प्रेमाइसी एक टाइम पीरियड के बाद खाली करवाना अच्छे ज़्यादा पसंद करते हैं। अब किसी की किसी भी बिज़नेस को सेटल होने में कम से कम एक साल, दो साल या पांच साल लगते हैं। जैसे ही आपका बिज़नेस अच्छा सेटल हो ही गया होता है और ऊपर से कोई टपकता है और आपकी प्रेमाइसी को खाली करवा देता है। और प्रेमाइसी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, बिज़नेस प्रेमाइसी आपके बिज़नेस में, क्योंकि जितने भी कस्टमर होते हैं उन्हें पता है आपकी फिक्स लोकेशन, उसको कुछ भी काम होगा तो वो आपके पास आ जाएंगे, आपके पास से कुछ भी प्रोडक्ट परचेज करना है तो डायरेक्ट वहां पे आपकी शॉप पे विजिट कर लेंगे, क्योंकि इतने सालों में आपने उस प्रेमाइसी से एक अच्छा ट्रस्ट बिल्ड कर दिया है। कस्टमर के मन में पूरी तरह से आपके प्रति विश्वास खड़ा हो गया है, वो आपको ढूंढते ढूंढते आता है, क्योंकि उसे वो प्रेमाइसी पता है, इसीलिए वो वहां पे आ जाता है। तो इस मैटर में हम आपको कहना चाहेंगे, जितने भी बिजनेस अपनी खुद की प्रेमाइसी नहीं लेते और बाद में इन फ्यूचर उन्हें हैवी लॉस का सामना करना पड़ता है या फिर जीरो से दोबारा अपना बिज़नेस स्टार्ट करना पड़ता है। ऐसा ना हो, इसलिए जितना पॉसिबल हो उतना आपकी प्रेमाइसी खुद, आप खुद ऑन कीजिए, उसे खरीद लीजिए, जिससे आपका 10 साल 20 साल 50 साल 100 साल आपको बिज़नेस वहाँ से रन करना हो तो कर सको। और जो आपको लोन भी लेनी पड़े तो ले लीजिएगा, क्योंकि जितना रेंट होगा उसका ज़्यादा में ज़्यादा डेढ़ या दो गुना ई होगी। कॉमर्शियल में अक्सर रेंट भी ज़्यादा ही होता है। तो दोस्तों, मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि जो आप ये ना कर पाओ तो ऐसे तो आज के ज़माने में 99 ईयर की लीज पॉसिबल नहीं है, लेकिन जो 10 11 साल या उससे अधिक ईयर की आपको जो लीज एग्रीमेंट रजिस्टर्ड आप करवा पाओ तो रजिस्टर्ड कर दीजिएगा। लेकिन ये उसी केस में जिस केस में आपके बस की बात ना हो बिज़नेस को प्रेमाइसी, आपकी प्रेमाइसी को ओन करना। और जैसे जैसे स्लोली स्लोली आपका बिज़नेस रन होता है और आपके पास फंड आता है, प्रॉफिट इकट्ठा होता है, तो आप कुछ और प्रॉपर्टी बनाने से पहले सबसे पहले आपकी बिज़नेस प्रेमाइसी आप खुद ऑन कर लीजिएगा, उसे खरीद लीजिएगा, जिससे आपका बिज़नेस आसमान की ऊंचाइयों पे बहुत ही जल्दी पहुँच जाएगा। धन्यवाद।